निर्वाचन आयोग ने एफएलसी को तकनीकी रूप से अधिक सुदृढ़ और पारदर्शी बनाया है। जिलाधिकारी अमन समीर। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिला पदाधिकारी अमन समीर ने सोमवार को आसम लोकसभा चुनाव में प्रयुक्त होने वाले ईवीएम के प्रथम स्तरीय जांच का निरीक्षण किया। उन्होंने इस अवसर पर उपस्थित राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को समस्त कार्रवाई का अवलोकन कराते हुए कहा कि भारत निर्वाचन आयोग ने एफएलएसी की प्रक्रिया को पहले से तकनीकी रूप से अधिक सशक्त और पारदर्शी बनाया है। प्री एफएलएसी चेकिंग दोबारा मशीनों की त्रुटि को पहले ही डायग्नोस्टिक मशीन दोबारा चिन्हित कर लिया जाता है। ये वैसा ही है जैसे रोग का पता ब्लड जांच से चिकित्सक पहले ही लगा लेते हैं। इससे चुनाव के समय मशीनों में आने वाली खराबी को बहुत हद तक कम किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि समस्त कार्रवाई का वेब टेलीकास्ट किया जा रहा है, ताकि कार्य पारदर्शी और त्रुटिहीन तरीके से हो सके। DM समीर ने कहा कि सभी राजनीतिक दल अपने कम से कम तीन प्रतिनिधियों को प्राधिकृत करें, जो दैनिक रूप से वेयरहाउस पर उपस्थित होकर कार्य का अवलोकन करें। वहीं सीयू पर लगने वाले पिंक पेपर सील और सभी चार प्रकार के अनेक्चर पर हस्ताक्षर कर सकें। उन्होंने कार्य में लगाए गए सभी अभियंता, अधिकारियों, कर्मियों और सुरक्षा कर्मियों को एसओपी का अक्षरशः अनुपालन करने का सख्त निर्देश दिया। दैनिक स्तर पर वीवीपैट के पर्ची का सीयू के रिजल्ट से मिलान के बाद श्रेडिंग मशीन से विनष्टीकरण का निर्देश दिया। इस अवसर पर उपनिर्वाचन पदाधिकारी जावेद इकबाल, प्रभारी पदाधिकारी सह डीएमडब्ल्यूओ रजनीश कुमार राय, ईसीआईएल के कुल पंद्रह अभियंता, राजद के जिलाध्यक्ष सुनील राय, रालोसपा रा के अध्यक्ष दीपक कुमार, बीजेपी के महासचिव विवेक कुमार सिंह, कांग्रेस के प्रतिनिधि अनूप श्रीवास्तव आदि उपस्थित थे। D11TV के लिए छपरा से दीपक कुमार की रिपोर्ट।